jawan वैसे तो bollywood पर छाई हुई है और इस movie से shahrukh khan ने अपना कमबैक कर लिया है और एटली ने भी bollywood में धमाकेदार डेब्यू किया है। jawan एक मास एंटरटेनर मसाला movie है, लेकिन एटली पर हमेशा से इल्ज़ाम लगता रहा है कि वो Movies के सीन कॉपी करते हैं और ऐसा jawan के साथ भी हुआ। थिएटर्स में इस movie को देखने के बाद लोगों ने इसका पोस्टमार्टम कर दिया कि किस movie की कहानी से इसकी स्टोरी ली और कहाँ से करेक्टर उठाया और कहाँ से फिल्म के सीन्स कॉपी किए। अगर फिल्म की स्टोरी की बात करें तो सोशल मीडिया पर लोगों ने बताया कि ये movie 1989 में आई ताईनाडु से कॉपी की। कुछ ने बताया कि इस movie की स्टोरी 2002 में आई रमना, कमल हसन की हिंदुस्तानी, अजीत की आरंभ और अमिताभ बच्चन की आखिरी रास्ता से स्टोरी ली गई है। सत्यराज यानी अपने बाहुबली के कटप्पा की ईयर 1989 में आई थाईनाडु movie से jawan की स्टोरी पूरी मैच करती है। थाईनाडु में भी सत्यराज ने अपने बाप और बेटे दोनों का रोल किया। बाप मिलिट्री में होते हैं और उन पर दुश्मनों को सेंसिटिव इंफॉर्मेशन बेचने का आरोप लगता है और बिना उनके केस सुनवाई के उनका मर्डर हो जाता है। फिर बेटा आता है और बाप को निर्दोष साबित करने की कोशिश करता है और बाद में पता लगता है कि एक पॉलिटिशियन इस केस में गिल्टी होता है। सेम स्टोरी jawan में देखने को मिलती है। बाप और बेटे का रोल srk करते हैं और सिस्टम के अगेंस्ट फाइट करते हैं। अब बात करें 2002 में आई रमना movie, जिसमें विजयकांत अपने स्टूडेंट के साथ मिलकर सिस्टम से फाइट करते हैं। वहीं jawan में srk अपने साथ पांच लड़कियों की टीम बना फाइट करते हैं। कमल हसन की हिंदुस्तानी movie से लाइव टीवी पर कांड करने वाले सीन कॉपी करने के स्पेकुलेशंस सोशल मीडिया पर हैं। इस movie में भी कमल हसन ने बाप बेटे दोनों का रोल किया था, जैसे jawan में srk ने किया है। फिल्म की स्टोरी के साथ साथ फिल्म के कैरेक्टर्स को कॉपी करने का दावा सोशल मीडिया पर किया जा रहा है। सबसे पहले तो shahrukh khan के मास्क वाले लुक को लोगों ने अपरिचित से इंस्पायर्ड बताया। वहीं दंगल गर्ल सान्या मल्होत्रा, जो कि एक डॉक्टर का रोल कर रही है, उनका कैरेक्टर रियल लाइफ डॉक्टर कफील से इंस्पायर्ड है। डॉक्टर कफील ने बीडीआर हॉस्पिटल में मरते हुए बच्चों को ऑक्सीजन प्रोवाइड करवा उनकी जान बचाई थी, लेकिन उल्टा उन्हीं पर केस हो गया। सान्या का रोल भी सिमिलर है, उन्होंने भी ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाई और उन्हीं पर केस हुआ। इस वीडियो में इतना ही। jawan के सीन्स किन किन Movies से कॉपी हुए हैं देखने के लिए पार्ट टू देखना ना भूलें। ऐसे और वीडियोस और बिहाइंड द सीन वीडियोस देखने के लिए channel को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।